है आज जितने भी बड़े हैं सबको रोज़ा है, छोटे
अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो ये जो भैंसे ने बोली है ना कि जो भी बड़े हैं सबको रोज़ा है, तो आगे आप लोग देखना कि इसका रोज़ा नहीं है। हालांकि फारूक की बच्चियों ने भी रोज़ा रखे है, इसकी अम्मी ने भी रखी है, सब ने घर में रखे है, खाली एक आयत और तैयबा को छोड़ के, मुस्तफ़ा का मुझे पता नहीं, बाकी सब ने रखे हैं। लेकिन ये जो औरत है ना, इसने नहीं रखी है। पता नहीं इसको क्या है, मुझे लगता है कि ये मुस्लिम नहीं है या क्या है। और ये इसका सामने का कपड़ा देख रहे हो आप लोग, मतलब इतने हैवी हैवी पैड वाले पहनने की क्या ज़रूरत है, क्या दिखाना चाहती है, किसको दिखाना चाहती है। तो जो बैठ के लोग, जो इसके सपोर्टर बैठ के जो नैना को टैक्सी टैक्सी बोलते हैं, उसके सीने का मजाक उड़ाते हैं, तो इसका तो नहीं है तो ये बना बना के दिखाती है। और रियल लाइफ में तो टैक्सी ये है जो कोई भी आता है इसके ऊपर चढ़ के उतर के चला जाता है। तो टैक्सी की पहले देखो कि कैसे सीना दिखाती है, इसका मुंह देखो, इसकी बॉडी देखो और इसका सीना देखो, साफ नज़र आता है कि जानबूझ के ना बड़ा बड़ा दिखा के और हाईलाइट करती है, दुपट्टा हटा हटा के दिखाती है। तो इसको है ना टैक्सी ही बोलेंगे अब से हम। इसका कपड़ा देखो, आप लोग को खुद पता चल जाएगा। इसका आ, कपड़ा आप लोग गौर से देखो कि वो हैवी हैवी पैड वाली ये जानबूझ के पहनी है, साफ नज़र आ रहा है। और इससे पहले भी आप लोगों को मैंने एक पिक्चर बताई थी कि जानबूझ के ये ऐसा पहन के पूरा उभार के दिखाने की कोशिश करती है। इतनी तो ये घटिया औरत है। और ऐसा नहीं है कि उसकी बॉडी के हिसाब से उसका सीना है, ऐसा नहीं है, वो जानबूझ के दिखाना चाहती है और जानबूझ के दुपट्टा हटा हटा के दिखाती है कि मेरा सीना देखो। अरे भाई रखना तेरे पास में, आई बड़ी सीना दिखाने वाली छिचोरी औरत, टैक्सी नंबर वन।
तैयार हुआ। सिर्फ मेरा ये था कि मैं पहले नहा धो के फ्रेश होके किचन में आना तो अच्छे से काम होता है और मज़े के खाने भी बनते हैं।
आप लोगों ने इसका सीने के ऊपर गौर किया कि दुपट्टा लेने की कितनी तमीज़ है। अब मेरी एक सिस्टर है जो बोलती है ये सारी चीज़ें मेरे लिए इतना मैटर नहीं रखती है, अब इतना तो चलता है, कुछ लोग तो बिना दुपट्टे के भी घूमते हैं, तो सही बात है, चलता है, घूमते हैं, लेकिन जब ये ऐसी है तो दूसरों को क्यों नाम रखते हैं इसके सपोर्टर या ये खुद दूसरों को क्यों नाम रखते हैं? जब पता है कि ये सारा कुछ चलता है तो फिर नैना के पीछे, सलमा के पीछे लगते हैं, तो जाहिर सी बात है फिर तो ये लोग बहुत ज़्यादा नेक ला और पाक पकीजा लोग है ना, तो फिर पिटारा को भी पाक पकीजा बन के रहना चाहिए। क्यों दिखाती है अपना सीना? हाँ, किसको दिखाती है, किसको लालच दिलाती है कि तू इतनी दूर बैठा है तो तू आ जा फ्लाइट पकड़ के और मेरी टैक्सी में चढ़ जा।
तो ये वजह से ना इन चीज़ों को मैं हाईलाइट करती हूँ। बाकी नहाना धोना आजकल बड़ा हो रहा है पिटारा, क्या बात है। ऐसे तो तू दस दस दिन बोलती है मैं नहा ही नहीं हूँ। हाँ, कपड़े तेरे दस दस दिन नहीं बदली होते, गोंचू गया है तो रोज तेरे कपड़े बदली हो रहे हैं, नहा नहा के दिखा रही है। क्या बात है पिटारा, कोई और तो नहीं आया है बदनाम होने के लिए? किसी और की फैमिली के ऊपर तो अब अटैक नहीं कर दी तूने? क्या भरोसा भाई ये टैक्सी का, कभी भी किसी की भी फैमिली को आग लगाने से तो ये पीछे हटती नहीं है। और जिस तरह से ये सीना दिखाते रहती है उससे तो यही जाहिर होता है कि इसकी जो बीमारी है ना वो जाने का नाम नहीं ले रही है। वही वजह से ये सारे एक्ट करके दिखाती है और बंदे को ना फंसाने की कोशिश करती है। और ज़रूरी नहीं है पुराना ही बंदे को ये पुकार रही हो या बुला रही हो या फंसा रही हो, नवे भी तो मिलना चाहिए ना। अब चैनल भी तो उतना नहीं चल रहा है तो दूसरा काम तो इसका चल ही जाएगा। कि आज पिटारा बड़ा काम कर रही थी भाई, क्या बात है। कलेजी बनाई, सेवई बनाई, फिर प्लेट में सर्व भी की, क्या बात है पिटारा, बहुत सुनती है हाँ मेरी बात। अब वो दिन इसने ड्रामा की ना, ढक्कन खोल के दिखाई कि मैं ना खाना बना रही हूँ। फिर मैंने याद है ना बोली थी कि तू एक एक मसाले डाल बना, और कट वगैरह तो इसने इसमें भी नहीं की। तो पिटारा अगली बार है ना वो जो सब्जियाँ वगैरह कांदा टमाटर कट करके जो तू इनसे करवा लेती है अम्मी और बच्चों से और दिखाती है ना, तो ये कट करके भी तू ही दिखाना, सही है। एक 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 मसाले डाल के दिखा के वीडियो की लेंथ लंबी करने की ज़रूरत नहीं है। सारा कट भी करना, मसाले भी तू ही निकालना, बघारना भी तू ही। जैसे अभी मेरी सुन के तूने खाना बनाई ना, हाँ वैसे ही सारा कुछ काम करके अगली बार बताना। जैसे तू मेरी एक एक बात सुन के उसके ऊपर आजकल कुछ ज़्यादा ही दूसरे ही दिन अमल कर दे रही है ना, तो अगली बार ये भी बताना। और ये जो तू सीना दिखाती है ना तो इसको छुपा दे, सभी औरतों के पास रहता है, दिखाने की ज़रूरत नहीं है। तेरे यार लोग को ना वीडियो कॉल करके उनको दिखा लिया कर। यहाँ पे ये छिछोरापना बंद कर तेरा, समझी टैक्सी।
जाना है सितारा का आसमान का जो है ना शूटिंग अभी हमारी रुकी हुई है क्योंकि उसमें मुझे थोड़ी बहुत चीज़ें लेनी है जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। तो अगर साथ में सब कुछ नहीं होगा ना तो हमारा मतलब सितारा का आसमान जितना मैं इंटरेस्टिंग बना रही हूँ, सारी चीज़ें कंप्लीट होंगी तो और एक अच्छा लगेगा। बाकी नौ
इतनी बेगैरत और इतनी घटिया औरत है ये, और बोल रही है कि नौवीं दसवीं के बाद में दुकानें खुल जाएंगी, फिर हम जाएंगे शॉपिंग करने के लिए। और आप लोगों को पता ही होगा कि वो जो वकार है चश्मी डबल अट्ठा, वो आता है इसकी वीडियो की शूटिंग करने के लिए। फिर दोनों जने एक ही रूम में पूरी रात निकालते हैं। शूटिंग तो दो चार घंटे में ख़त्म हो जाती होगी और उसके बाद में लोग पूरी रात एक ही रूम में निकालते हैं। तो वो गंदे काम करने के लिए शॉपिंग करना इसका बहुत ज़रूरी है। लेकिन मुहर्रम के लिए इसने क्या की, कुछ भी नहीं। जाहिर सी बात है कल था ना मुहर्रम तो, और इंडिया में और पाकिस्तान में तो एक ही दिन था ना।
तो फिर इसने वीडियो में कुछ दिखाई नहीं, यहाँ तक के रोज़ा तक के इसने नहीं रखी। हालांकि ये रोज़ा ज़रूरी नहीं है सब रखे, लेकिन इसने बोली ना कि सब बड़े लोग रोज़ा है, खाली बच्चे नहीं है, तो ये तो रोज़ा नहीं थी। ये जैसे पूरा रमज़ान लिपस्टिक लगाती रही है वैसे ही अभी भी थी, लिपस्टिक विपस्टिक लगा के। फिर अम्मा के आगे दो प्लेट रखी थी, एक में थोड़ी सी सिवई थी और एक में पता नहीं क्या था। अगर खुद का रोज़ा होता ना इसका तो खूब सारा है ना ये बाहर से मंगवाती और ठूसती बैठ के, और वो जो बच्चियाँ थी वो भी वही खाई। बताओ ज़रा, ये रोज़दार को तक के इज्जत नहीं करती है रोज़दार की। रोज़दार को रोज़ा खुलाना भी बहुत सवाब का काम है, लेकिन इसको सवाब और ये इस्लाम दीन इनसे कोई लेना देना नहीं है। इसको चाहिए कि जुड़े चुड़ैल वाला का जो चैनल है ना, इसका चुड़ैल वाला चैनल, बस उसके ऊपर इसको जाके वहाँ पे छिचोरापना करने को चाहिए, अपनी हवस बुझाने को चाहिए और गंदी हरकतें करने को चाहिए। इतनी घटिया औरत है ये। और आप लोगों को क्या लगता है खाना इसने क्यों बनाई आज के वीडियो में? क्योंकि सब रोज़ा थे, पूरा घर रोज़ा था बच्चों को छोड़ के, इसके लिए इसने मजबूरी में खाना बनाई, वरना तो ये खाना भी ना बनाती, लेकिन पूरा नहीं बनाई। चॉपिंग वगैरह सब उन लोगों ने करके इसको दिए, तब जाके खड़े रह के खाली चम्मच हिलाई है, चम्मच हिलाने। चिंदी चोर ब्लॉगर। मुझे इतना अजीब लग रहा है ना इसका कपड़ा, एक तो दुपट्टा हटा के जो रखी है ना, मुझे सच में इतना इरिटेट हो रहा है, इतना गुस्सा आ रहा है ना इसके ऊपर। बहुत घटिया तरीके से ना ये अपने जिस्म की ना नुमाइश करती है वीडियो में आके, बहुत घटिया औरत है। देखते हैं कल के इसके, मतलब ये वीडियो मैं कल डालने वाली हूँ, तो देखते हैं कल के वीडियो में ये क्या बताती है, मुहर्रम में क्या क्या स्पेशल की इसने, किस तरह से इसने अपने त्यौहार को मना के दिखाई है, तो वो देखने वाली रहेंगी ना वीडियो। बाकी घटिया कामों के लिए तो पहले इसको फिक्र रहती है, दीन इस्लाम, नमाज, कुरान शरीफ, ये सब के लिए तो इसको मौत आ जाती है, डायरेक्ट कब्र में चली जाती है ये। और सीने को इस तरह से उभार के रखी है ना कि इसका मुंह और सीना पूरा एक लेवल में दिख रहा है, इतनी घटिया दिख रही है ना ये, साफ नजर आ रहा है कि ये वो वाला काम करने वाली ना घटिया औरत है। इतना मरी है ना ये कि खुल जाएगा, फिर हम मार्केट जाएंगे, पक्का पक्का चुड़ैल वाले चैनल के लिए सारा सामान लाएंगे। इतना मतलब ये वहाँ पे वीडियो बनाने के लिए इतनी तैयारियाँ करना चाहती है, लेकिन मुहर्रम के लिए मैंने दस दिन में कभी नहीं देखी कि हाँ चलो कहीं मजलिस हो रही होगी, या मैं नियाज़ भेज दूँ, या मैं शरबत बना के बंटवा दूँ, या कुछ कर दूँ, चलो ठीक है तुम्हारी नीयत बंटवाने की तो है ही नहीं, तो कम से कम घर में ही फातिहा दिला दूँ या निकाल दूँ नीयत का और पी ले, ऐसा कुछ भी नहीं दिखाई। लेकिन चुड़ैल वाले चैनल के लिए तैयारियां करेंगी वो, इसको इतनी फिक्र है ना कि ये लाना है वो लाना है, बाद में अम्मी से भी तो मुजरा करवाना है ना वो चैनल पे। अगला एपिसोड आएगा ना उसके अंदर अम्मी खुद आके है ना मुजरा करेंगी। मुजरा करने के लिए ही तो बुलाई थी ना माँ को सऊदी से। मुर्गी नहीं होती मुर्गी, उसको बोलते हैं परकटी मुर्गी, उस तरह की परकटी मुर्गी की तरह बाल ले लेके घूम रही है। बता रही है कि मैं सर पे दुपट्टा रखी हूँ, लेकिन अंदर खुले बाल लेके और पूरे बाल सामने की साइड नजर आ रहे हैं और पर कटी मुर्गी की तरह घूम रही है। बेगैरत औरत, बेशरम। दुपट्टा लेने का ड्रामा क्यों कर रही है? दुपट्टा तो तूने उतार दी, तू तो नंगी हो गई। वो चैनल पे तू बिना सर पे दुपट्टा लिए आके बैठ के वीडियो बनाती है, ये चैनल पे दुपट्टा लेने का ड्रामा क्यों? जैसे तूने बताई कि मैं ड्रामा कर रही हूँ वाले चैनल पे, तो यहाँ पे भी अनाउंस कर दे कि तू ड्रामा ही कर रही है। यहाँ पे भी, यहाँ पे भी तो तू ड्रामा ही कर रही है ना। कौन सा तूने हिदायत मिली है तुझे जो तू सर पे दुपट्टा रखी है, आधा रखी है, सीना दिखाती है, बाल दिखाती है? ये दुपट्टा क्यों इतनी सी चिंदी सर पे रख के घूमती है? ये भी उतार दे घटिया औरत।
ये लाल मिर्च का पाउडर लिया है, हल्दी लिया है और थोड़ा सा हमने गरम मसाला पाउडर लिया है। इस साइड पर जो है ना हमारा मिल्क भी बॉयल हो गया है, जिसे मैंने इसमें डाल दिया।
मैंने हमेशा बोली हूँ ना कि ये घटिया औरत जो आके बताती है ना कि मैंने ये कर दिया वो कर दिया, पसीना हो गया, मैं बहुत थक गई, हम चार घंटे से काम कर रहे थे। तो अब आप लोगों को यकीन हो गया होगा कि जब ये कुछ काम करती है ना तो प्रॉपर वीडियो बना के पूरा क्रेडिट लेती है, दस बार माँ से पूछती है कैसा बना, कैसा लगा, बहाने से पूछती है शक्कर सही है, नमक सही है, और क्रेडिट लेती है। सबसे पूछेंगी कैसा बना है, कैसा बना है। अरे तो घटिया औरत, यही तो मैं भी बोल रही हूँ ना कि तू जब काम करती है ना तो तू दिखावा जरूर करती है। तो तू जो आके बीच बीच में बोलती है ना कि मैंने ये कर ली वो कर ली, वो तू नहीं करती है, वो तो तेरी माँ नौकरानी है ना जो उससे करवाती है और फारूक के बच्चों से करवाती है और क्रेडिट लेने खुद आ जाती है। अभी कैसे खाना बनाई, सेवई बनाई, खाना परोसी तो दिखाई ना, तो हमेशा तू नहीं करती है ये सारे काम जो आ जाती है क्रेडिट लेने के लिए, घटिया औरत।
मेरा अंदाज़ा इतना अच्छा है कुकिंग कर करके कि मैं कोई
ओहो, कुकिंग कर करके, वाह भाई वाह, कब करती है कुकिंग? मेरा अंदाजा इतना अच्छा है कुकिंग कर करके कि मैंने चम्मच से तेल नहीं डाली। तो तेरा अंदाजा ना खाली तेरे यारों में अच्छा है, कौन से मर्द को कैसे फंसाने का है ना उसमें तेरा अंदाजा अच्छा है। ये डायलॉग तेरे मुंह से बिल्कुल भी नहीं अच्छा लग रहा कि कुकिंग कर करके तेरा अंदाजा अच्छा है। तू कुकिंग करती कब है? हाँ, काम चोर भैंसा, सिर्फ और सिर्फ फैलने के लिए दे दो तुझे। तू आई बड़ी कुकिंग करने वाली घटिया कहीं की।
Where is your daddy? Daddy <laughs> पापा को देखने गई, पापा एकदम से याद आ गया। आसमान।
नहीं, आपने ऐसी बातें सुनी? खुद ही इसको डैडी याद दिला रही है, फिर बोल रही है पापा एकदम से याद आ गया। अरे गधी उल्लू की पट्टी, तूने खुद नहीं याद दिलाई ना उसको, फिर ये बोल रही है कि पापा एकदम से याद आ गया। हैं, पागल समझती है क्या ऑडियंस को, मनहूस कहीं की।
और ये बार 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 पापा पापा कर रही है जो तू उनके उसके बच्चे लोग के, तो मुझे लगता है कि बच्चों को तो बिल्कुल भी नहीं याद आ रही, लेकिन तुझे बड़ी याद आती है उसके पापा की, वो गेंडे की काला भैंसा, उसकी तुझे बड़ी याद आती है सिंपत्ति लेने के लिए कि सबको याद दिलाते रहूं कि घोंचू मेरे पास में नहीं है, कौसर के पास गया है। तो वो कौसर के पास नहीं गया है, वो गया है पैसे कलेक्ट करने के लिए। जो तू एक महीना लगा के टैक्सी गई थी ना घूमने के लिए, वहाँ के पैसे, फिर जो रेंट के पैसे थे वो, और जो तू अभी शिफ्ट होने वाली है वो काम के लिए। इसका काम नहीं होता तो आप लोगों को लगता है कि ये इतना शांति से बैठती। गोचू आज जाता है, दूसरे दिन इसके रोना धोना, इसका आंसू सेमुर सब निकल जाता है। लेकिन इस बार कितना शांति से बैठी है, क्योंकि जब ये अपने काम से भेजती है ना तो इसी तरह से शांति से बैठती है। दुबई जाके तीन महीना रह के आया था, मर के आया था, जब इसको याद नहीं आ रही थी। और अभी इसको भेजी भी खुद के काम से है, रह रह के पब्लिक को याद भी दिलाना होता है, राशन नहीं है, पानी खत्म हो गया, ये हो गया, वो हो गया, ये सब बोल के इसको सिंपैथी भी चाहिए रहती है। गंदी औरत।
फातिमा पौधे आ जाओ, खाना खा लो। चलो बिस्मिल्लाह करो और सब बताना। अम्मी कैसे बना? बहुत अच्छी बना। सही बना?
मुझे इनकी ये एक तो समझ में नहीं आती है कि नीचे आप लोग ये पिक्चर देख रहे हो ना, तो कितने जने खाना खाने के लिए बैठे हैं? छह जने। एक वो जो कैमरा लेके खड़ी है फातिमा, वो भी कैमरा ऑफ करके फिर बैठ गई होगी। तो टोटल छह जने बैठे खाना खाने, और इतनी इतनी सी इसने प्लेट भरी और छह जने में सिर्फ दो प्लेट लेके बैठी है। मतलब कि खाना खाने में भी ये बच्चों को टॉर्चर करती है, इतना इतना सी खाना देती है। भाई हम तो मतलब दस्तरखान पे डायरेक्ट टोपी लेके बैठ जाते हैं, जैसे प्रॉपर पूरा खाना जितना बना है ना सबके सब लेके बैठ जाते हैं। लेकिन इसको आप लोगों ने हमेशा देखा होगा कि ये एक एक प्लेट में जरा जरा सी सालन और रोटी ला के रख देती है और फिर बोलती है खाना बहुत बच गया, बहुत बच गया। भाई तू खाना ही नहीं देती है तो बच ही जाएगा ना। इतने से सालन में, दो प्लेट सालन में छह जने खाने बैठे हैं, बताओ कितनी होड़ी। और खुद तो दिन भर खा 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 करके मर रही है, मोटी हो रही है। चीख के बताना जरूरी था कि फौजिया आओ खाना खा लो, जता रही है कि मैं बहुत ख्याल रखती हूँ। हाँ घटिया औरत। और बार बार देखे कैसे पूछ रही है अम्मी कैसा बनाए, अच्छा बनाए, बरोबर बनाए। जब रोज अम्मी और ये बच्चियां पकाती है तब तो तेरा मुंह नहीं खुलता तारीफ करने कि अम्मी ने बहुत अच्छा बनाई, फौजिया ने बहुत अच्छा बनाई, फातिमा ने बहुत अच्छा बनाई, तब तेरा मुंह नहीं खुलता।
देखो मैं सो रही थी, मेरे लिए टैबलेट और कप में पानी भर के लाई है कि मम्मा अपना टैबलेट लो। ये मेरे बच्चे को इतना कैसे पता चला?
एक घटिया औरत, ये बात के ऊपर तू ध्यान दे रही है कि कैसे पता चला, ये बात पे ध्यान नहीं दे रही कि बच्चे के हाथ में गोली कहाँ से आ गई, टैबलेट कहाँ से आ गई इसके हाथ में। खुदा ना खास्ता वो खा ले, ज्यादा पावर की हो, बच्ची को कुछ कम ज्यादा हो जाए तो तू यहाँ पे खुश होके दिखा रही है कि मम्मा टैबलेट खा लो बोल रही है, देखो मेरी बच्ची को कैसे पता चला। क्योंकि तू हर महीना तो वो जो गिराती है गोलियां खा खा के, तो बच्चों को तो पता ही है कि ये तो गोलियां खाते रहती है हर महीने, तो बच्चे लोग जो देखते हैं वही को फॉलो करते हैं ना। बाकी सोचो इतनी सी बच्ची पानी और टैबलेट क्यों लेकर आएंगी? उन लोग देखते होंगे ना कि हमारी माँ पूरा दिन बस बैठे रहती है, पानी और टैबलेट भी उनको हाथ में मिलता है, तभी तो बच्ची फॉलो कर रही है, वरना क्यों करती। और दूसरी बात कि इसको बिल्कुल भी इसको मतलब दवा हुआ ऐसे रख देते हैं लोग, टैबलेट के बच्चों के हाथ में आ जाए, हम लोग तो नहीं रखते। खुदा ना खास्ता कोई ज़्यादा पावर की गोली बच्चों के हाथ में आ गई और कभी खा गए, कुछ कम ज़्यादा हो गया तो। लेकिन इस घटिया औरत को देखो हंस हंस के बता रही है, लानत है पिटारा तेरे ऊपर, लख दी लानत है तेरे को, तो एक भी बच्चा नहीं रहना चाहिए था। जिस तरह से तू बच्चों को संभाल रही है ना, बहुत डेंजर है तू घटिया औरत, बच्चों की जान तूने मुसीबत में और खतरे में डाल के रखी है। मैं तो बोलती हूँ ना इसको पहली फुर्सत में निकल लेना चाहिए दुनिया से मनहूस को। इसके बच्चों का ध्यान रखा नहीं जाता, बिल्ली के बच्चे को ले लेके मेरी जान मेरा कलेजा करती है। अरे लानत है तेरे ऊपर पिटारा। और बोल रही है मेरी बिल्ली के लिए रिश्ता आया है। बस ये रिश्ते, शादी, अफेयर, मुंह मारना होटलों में चार चार घंटे के लिए जाके, ये सबसे आगे तो तेरी सोच जाती ही नहीं है। इतनी तो तू बिगड़ेली औरत है, बेशरम के ऐसा मतलब इतने डायलॉग क्या मारी है, आगे सुनाती हूँ मैं आपको। मतलब इसके दिमाग में जो चलता है ना वही ये बकती है। सुनो आप लोग ये
वो यहाँ आएगा तो फिर इसको जाना पड़ेगा ना, इसकी शादी हो गई तो।
नहीं।
ये जो मेरी
क्या हुआ, तू चली जाना ना साथ में, तू तो बिल्ली को तेरी जान तेरा बच्चा ये वो क्या क्या बोल रही है। तो तेरे हिसाब से तो शादी के बाद में माँ को जाके दामाद के चप्पलों पे रहना परंपरा है ना तुम्हारे घर की, सिर्फ तेरे घर की। तो तू चली जाना, बिल्ली तेरा बच्चा है ना, तो तू चले जाना ना बिल्ली के साथ में जाके उधर पे उसके घर की हंडी हिलाना, बेगैरत कहीं की।
लियो पसंद है? हाँ, हम, अ, जो यूके में आपका लियो है ना, उससे हम इसकी दोस्ती करा सकते हैं, लेकिन हम अपनी खुशी का हाथ नहीं दे सकते
ना आप लोगों ने, ये है इसकी असल सोच कि शादी नहीं करना, इससे उससे दोस्ती करना, चार चार छः छः घंटा जाना उसके साथ में, उसको लूटना, उसके साथ में मजे मारना, ये सब तो ये करा सकती है और कर भी सकती है, लेकिन शादी नहीं कर सकती। और सेम इसने ये एजाज के साथ में की, उसको इतना उल्लू बनाई, इतना उल्लू बनाई, जब असगर वाला किस्सा आया ना तब वो बंदे की आंखें खुली है। तो ये जो इसने बोली है ना बिल्ली के लिए, ये सच में इसके दिमाग में चलता है और ये इस चीज़ को फॉलो भी करती है। इतनी घटिया औरत है ये। तू कर लेना वो बिल्ले से, तू शादी कर ले, यूके चली जा, वहाँ पे बहुत सारे तेरे को मिल जाएंगे जो तेरी टैक्सी में सवार होंगे, तू चली जा छिछोरी।
और बाकी देखो हमारा किचन कितना अच्छे से साफ़ हुआ हुआ है। अभी मैं आपको बताऊं कि किचन किसने साफ़ किया है। ये रुमाल जो है फौजिया ने धोए हैं और तैयबा ने और फौजिया ने मिल के ये सारी क्लीनिंग के मैंने खाना बनाया ना तो उसके बाद।
उसके बाद में ये गंदी औरत ने गंदा किचन छोड़ के चली गई थी, तो ये फौजिया ने साफ़ की। शुक्र है क्रेडिट तो दी बच्ची को, क्योंकि इसने खाना बना के किचन कितना गंदा की थी वो तो आप लोगों ने देखा ही होगा। खाना क्या बनाई बल्कि चम्मच हिलाई है इसने। सारी तैयारियां करना, सब कुछ निकाल के सामने रख के देना, तो चम्मच हिलाने में कौन सा मेहनत लगती है। तो खाली चम्मच हिला के बोल रही है मैंने खाना बनाई, चल झूठी। लेकिन शुक्र है इतना तो सुधरी, कम से कम बताई तो सही कि बच्चों ने किचन साफ की है। वैसे थोड़ा थोड़ा करके थोड़ा थोड़ा सच बोलना सीख रही है। जो काम तेरी माँ को करना चाहिए था ना, शायद से वो काम मैं कर रही हूँ, है ना। मेरे बोलने पे बड़ा सुनती है। अच्छा है ना, तेरी ही जन्नत तेरी ही आखिरत संवर जाएंगी। तेरी माँ तो जाएंगी जहन्नम में, तेरे को भी लेके जाएंगी। घटिया औरत सुधर जा। खैर चले इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।